हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे योट्यूब चैनल पर हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भोलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको समय पर मिलती रहें दोस्तों हम अपने इस चैनल में आपको दिखाते हैं रहे समय हैरान कर देने वाले रोमांचक खबरें जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि ऐसा आखिर कैसे संभव हो सकता है दोस्तों आपने कभी ऐसे मंदिर के बारे में सुना या देखा है जिसका निर्माण किसी इंसान या भगवान ने नहीं बलकि किसी भूत ने किया हो चलिए आपको बताते हैं एक ऐसे ही मंदिर के बारे में जिसका निर्माण भूतों ने एक रात में ही किया था भारत में अंधविश्वास कितना ज्यादा लोगों की सोच में शामिल हो चुका है इसकी मिसाल है उत्तर प्रदेश के मेरट का एक गाउं जहां लोग भूतों को गाउं के रखवाली करने वाला मानते है गतियाना गाउं के लोगों का मानना है कि यहां एक प्राचीन मंदिर जो भूतों वाला मंदिर के नाम से जाना जाता है भूतों ने रात भर में मंदिर बना डाला था हजारों साल पराने इस मंदिर में पूरी तरह से लाल इंटे लगी हुई है इसमें सीमेंट का प्रियोग भी नहीं हुआ है जब शिखर बनाने का समय आया तब सूरियोदय हो गया और भूतों को निर्मान बीच में छोड़कर भागना पड़ा और इसे बाद में पूरा किया गया 1980 में शिखर में दरारें पड़ गई और इसे दोबारा नए सिरे से उसी तरह बनाया गया जैसे बागी पूरा मंदिर बना है गाउवालों का मानना है कि ये मंदिर हमेशा उनके रक्षा करता है बाड, सूखे, ओले सभी से ये गाउव को बचाता है गाउव के एक किसान ने बताया कि जब खराफ असल के कारण बाकी देश में किसान आत्म हत्या करने को मजबूर हो जाते हैं तब भी दत्याना के किसानों को कोई समस्या नहीं आती तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कॉमेंट सेक्शन में जाकर हमें बता सकते हैं तो इसी तरह की जानी अंजानी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेर करें धन्यवाद